हेलो माय डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे बच्चों, खुश होंगे। आज हम कक्षा 11वीं के ardhvarshik pariksha का जो पेपर हुआ है इंग्लिश का, पूरा का पूरा उसका सॉल्यूशन आपको बताने वाले हैं बच्चों, ठीक है। तो सभी क्वेश्चन के आंसर मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। सभी लोग अपना अपना पेपर उठाइए और सभी लोग अपने अपने आंसर मिला लीजिएगा, ठीक है। मैं केवल आपको यहाँ पर आंसर बताऊँगा क्योंकि फुल सॉल्यूशन यहाँ पे नहीं बताऊँगा, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। अगर आपको इसका फुल सॉल्यूशन चाहिए तो आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं, फिर उसके बाद हम एक और वीडियो बना देंगे। चलिए फर्स्ट वाले अनसीन के आंसर भाई फटाफट से आप लोग यहाँ पर मैच करेंगे। फर्स्ट जो क्वेश्चन था भाई, who is the founder of wag रोट्यू रूट, तो इसका जो राइट आंसर था वो आपका फर्स्ट वाला था, यानी बी ऑप्शन श्याम प्रसाद, ठीक है। एंड दूसरा वाला देखिए, दूसरे का राइट आंसर था सी ऑप्शन। चलिए इसी के बाद तीसरा जो क्वेश्चन था भाई, इसका राइट आंसर आपका था C option meat farmers. Fourth वाले का राइट आंसर था A option a company in initial stage. Fifth वाले का राइट आंसर था भाई आ बिजनेस पर्सन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी, क्या option number C, sorry a business person. अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो क्वेश्चन था भाई, इसका राइट आंसर था आपका option number D all of these. इसका जो क्वेश्चन आंसर था भाई ऑप्शन नंबर सी था, by delivering directly from the farm to the customer. And question number जो अगला था उसका आंसर था भाई स्टेल, क्या स्टेल। क्वेश्चन नंबर 10 जो था भाई, इसका राइट आंसर था option number B wag route started with 50 customer in 2020-20। Second वाले अनसीन पैसेज पे आ जाए भाई, इसमें आपको नोट मेकिंग और समरी वगैरह बनानी थी, तो आई थिंक आप सभी ने कर लिया होगा। सेक्शन सी पे आ जाइए फटाफट से। सेक्शन सी वाला पोर्शन देखिए भाई, यहाँ पे इसमें जो फर्स्ट वाला ब्लैंक था इसमें आपको भरना था ए, क्या बच्चों ए। दूसरा वाला ब्लैंक प्लेस था उसमें आपको भरना था हुज। थर्ड वाले ब्लैंक प्लेस में आपको नो भरना था एंड फोर्थ वाले में आपको होल भरना था। पांचवें नंबर में आपको फ्यू भरना था। छठवें नंबर में आपको इन भरना था बच्चों, ठीक है। चलिए अब है आपके सामने डू डू एज डायरेक्टेड, तो इनके आंसर मैं आपको सबसे लास्ट में बताऊंगा, ठीक है। इसके बाद कुछ और अनसीन पैसेज थे, इनके आंसर देखिए फटाफट से। इसका था भाई फर्स्ट वाले का what was the occupation of the writer, इसका राइट आंसर था option number A he was businessman. Second वाले का था भाई रेगुलर, सॉरी हाँ regular travelling by the sea, तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट था। थर्ड वाले का आपका सी ऑप्शन था वेब वॉकर। एंड अगला जो क्वेश्चन था इसका राइट आंसर था भाई free time option number B. चलिए बच्चों ये आपके होगा यहाँ पर पूरे के पूरे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन। अब जो आपका आया था भाई ये पोएम एक्सट्रैक्ट, तो इसके भी फटाफट से आंसर आप लोग मैच कर लें। फर्स्ट वाला क्वेश्चन था what is describe as shriek in the poem, इसका राइट आंसर था भाई लिजार्ड। दूसरे वाले का आंसर था gold Fitch finch. And third वाले का जो आंसर था भाई वो आपका था लेवरम ट्री, लेवरम ट्री यानी कि ऑप्शन नंबर डी बच्चों, ठीक है। चलिए इसके बाद अगला अनसीन पैसेज था, इसके आंसर भी फटाफट से आप लोग देख लीजिएगा।
पहले का आंसर था द एड्रेस, दूसरे का आंसर था हर मदर, थर्ड वाले का था वैल्यूएबल एंड फोर्थ वाले का था मेमोरीज। ठीक है बच्चों, चलिए बाकी आपने क्वेश्चन आंसर कर दिए होंगे। अब मैं आपको do as direct के सारे आंसर यहाँ पे बच्चों लिख के दे रहा हूँ, ये आप आराम से अपने पेपर से मैच कर लीजिए, आप इनके क्या करके आए थे बच्चों। ठीक है, ये फर्स्ट वाला हो गया एंड ये आपका सेकंड वाला, थर्ड वाला, फोर्थ वाला, ये सारे के सारे आंसर मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं, तो सभी के आंसर आप लोग अच्छे से मैच कर लें बच्चों। ठीक है, चलिए ये आपका फुल सॉल्यूशन यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। बाकी क्वेश्चन आंसर तो आप लोग होशियार हैं, करके आए होंगे। ठीक है बच्चों, बाकी कमेंट में ज़रूर बताएं आपका आज का पेपर बच्चों कैसा गया। चलिए मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, मस्त रहें, जय हिंद।